Hello Everyone, Welcome to TechnoRohes और ये वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊँगा कि आप कैसे जो एक YouTube का चैनल बना सकते हैं फ्री में और उसके उपर जो वो अपने वीडियो को अपलोड कर सकते हैं और उसके जरीए जो वो एक पैसे कमा सकते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा step-by-step tutorials बताऊँगा और बहुत सो लोग जो भी planning कर रहेगी YouTube का चैनल बनाने के लिए और उसके उपर आप जैसी की सोचते हैं कि जो एड़डियस्मेंट आते हैं उसको लगा कि कैसे पैसे कमा सकते हैं तो इस वीडियो में मैं आप सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ज़रूर से जाएएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा तो इसी तरीके से मैं आपकी जो help करूँगा डेली आपको useful वीडियो देता रहूँगा और आपके help के वज़े से मेरे चैनल की growth भी होगी और आपकी वीडियो help होती रह है पहला जो Gmail account है उसके बाद आपका phone number है तीसरा जो bank account है और चौता जो आपके वीडियो से और Gmail account के बारे में बता रहता हो कि Gmail account आज की तारिक में सब के पास होता है और Gmail account आप जो Android phone यूज करते है तो प्लेश्टूर में भी आपका Gmail account जो वगएरा चलता है तो Gmail account आप जा sign in का tab है इस तरीके से आपको यहाँ पे क्लिक करना है और जो भी आपके Gmail account आपको उससे जो वह login करना है तो यहाँ पे मैं इस account से जो login कर ले तो एक sample account है और password डाल देता हूँ उसके बाद जो हो मैं sign in कर देता हूँ तो जिस तरीके से मैं इसको sign in करूँगा तो मेरे पास जो आप YouTube के नया मतलब एक page खोल देगा और right में आप देख सकते हैं उपर की तरफ आप जो sign in का tab हट गया है और यह जो अप मेरा account बन गया है तो यह वही account है जो account मेरा Gmail का था उसी account से YouTube के अदर मैंने जो login कर दिया हूँ तो पहला step जो हमारा था Gmail account बना के YouTube में sign in करना तो पहला step जो आप complete हो गया तो उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको जो यह जो menu है राइट के अदर आप देख सकते हैं उपर के अंदर जो एक face बना होगा छोटा आपको उसके ओपर जो click करना है इस तरीके से और एक छोटा सा menu खुलेगा वहाँ पर आपको जो वह creator studio में click करना है जैसे आप creator studio में click करेंगे तो आपके सामने एक नया page खुलेगा यह आपका जो page इसको dashboard बोलते है यानि कि एक menu page है आपको जो यह जिसका account है उसको इस तरीके से दिखाएगा तो यह पाट जो यहाँ पर आपके वीडियो दिखाएंगे जितने सारे वीडियो अप् फीचर जे तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि आपको जाना है चैनल में जैसे आप चैनल में जाएगे तो आप देख सकते है राइट में आपको यह page खुल के देगा तो यहाँ पे आप देख सकते है यह आपकी standing दिखा रहा है चैनल की standing कैसी good standing की copyright भी हमारा सही है य आपको verify पे click करना है इस तरीके से और यहाँ पर नया page open करके देगा और यहाँ पर देख सकते हैं आपको बलेगा अपनी country को select करिएगा तो आप जो अपनी country को इस तरीके से select कर लिएगा उसके बाद आपको बोलेगा नीचे आपको किस तरीके से जो उसका text यानि कि या call च मोबाइल नंबर यहाँ पर दालता हूं तो आप देख सकते हैं यह जो आपका valid या आपका जो personal मोबाइल नंबर है वो इसके उपर आपको add करके डालना ताकि हमेशा से आपको जो number हो यहाँ पर save हो जाएगा फिर आपको एक text message आएगा write में आप देख सकते हैं इस तरीके स गूगल verification code बताएगा तो यह जो code आएगा हमें वो यहाँ पर दालना है next करने के बाद तो इस box के अंदर अभी मैं यह code डाल दुआ 785846 तो यह सबका code होता है यह सबका unique code होता है यानि कि सबका code जो same नहीं होता है तो इस तरीके से यहाँ पर मैं यह code डाल देता हूं उसक हम फिलाल के लिए जो verified हो गया यानि कि YouTube पे हम अभी वीडियोज दालके YouTube ने हमें verified करते है कि हाँ तुम हमारे साथ partnership कर सकते हो और हमारा YouTube पे जो वीडियोज दाल सकते हो जी हाँ अब आपको में दूसरा important step यहाँ पर पतात है यह दिख सकते हो monetization तो यहाँ पर आपको अप और उसको सेफ कर रहा है तो जैसी हम सेफ करते हैं तो हमारा जो monetization का option यानि कि advertisement हमारे वीडियोज पर दिखती है उसको monetization बोलते है वह enabled हो जाएगा इस तरीके से मैं आपको बता रहता हूँ देखिए फिर से हम जाते हैं हमारे dashboard की तरफ और हमारे channels की तरफ हम फिर से जाते है आप यहां पर देख सकते हैं नीचे की तरफ monetization आप जो इनेबल करने का option दे दिया है यानि कि आप हम जो यानि कि इसके काबिल हो गए कि ताकि हम जो अपनी वीडियोज को इस पर अप्लोड करके advertisement डाल सकते हैं लेकिन यहां पर आपको बता रहा है आपको पहला जो आप अपनी एक प्लोड कर लेता हूँ उसके बाद हम फिर से आते हो इनेबल्म आकाउंट पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं अभी मैं फिर से आया हूँ और अब जो मैं इसके ओपर एक video upload कर दिया हूँ सेंपल वीडियो फिर से जो मैं enable पर क्लिक करता हूँ इस तरीके स और आप देखे के फिरसे में यहाँ पे इनेबल में अकाउंट पे क्लिक करोगा तो यहाँ पे अब जो हो मेरे सामने एक विंडो सामने ओपन होके आ जाएगा उसका मतलब यह कि मेरे चैनल पर उन्होंने एक वीडियो वेरिफाय कर दिया है अब जो मुझे वो यहाँ पे अब क्या हो गया इस तरीकिसे यहाँ पे आपको सारे agreement जो यूट्यव की तरफ से मिलता है इसको जो आपको टिक करना है और जैसे आप टिक कर लेगे तो नीचे की तरफ आपको आए एकसेप्ट करना को तो अब एकसेप्ट कर लेगे तो अब यह कुछेगा किस तरीकी के advertisement आप अपने वीडियो पर दिखाना चाहते हैं तो आपको जो चाहिए वो इसाफ सब सेलेक्ट कर सकते हैं और उसको जो वह monetize कर सकते हैं इस तरीके से राइट में नीचे का option है monetize तो यह मैंने monetize क्लिक कर दे तो जी हां अब क्या हो गया कि मेरे channel के ओपर जो भी अपने account में set हो जाए तो यह आप देख सकते हैं जैसे मैंने monetize किया तो यहाँ पर मुझे वह रहा link my account कर दो google adsense तो मैं यहाँ पर click कर लेता हूँ google adsense पे और यहां से जो मैं अपने account को जो verify कर लोगा तो इस link पर मैंने click किया और एक मेरे सामने एक नया page कुलता है google adsense का तो जैसे कि आप देख सकते हैं इस page के उपर आपको यह सारे options देता है आपको sign in करने बोलेंगा आपको उसी account से sign in करना है जो अपने youtube के उपर जो लोग-in किया तो मैंने यहाँ पर sign in कर लिया हूँ यून है वह website मैं इस पर click कर दूगा एक window open होगा इसको फिर से आपको कुछ नहीं करना है पढ़ना है तो पढ़ सकते इसको close कर देना है तो वह क्या करेगा अधरसी यह तीसरा विंड़ो आया है और यहां पे आपको ताइम्-zone nn सेल्याप करना है यहां पे हमारा इंडिया का था ताइम जोन आता है वह सकता करना है तो यहां Philadelphia कि गोगल की तरफ से आपको जो कार्ड आएगा वह लेटर आएगा उसके अंदर से आपको गूगल एट्स एंट के ओपर जो कोड डालना पड़ता है यहां पर पिन कोड डाल देते हैं City को स्टेट को सेलेक्ट कर लेते हैं और फिर यहां पिर से आपको अपना नमबर दालने हैं यह वही नमबर दालना है जिस नमबर से आपने यूट्यूब के अपर अपना अकाउट अच्पिवेट किये था तो यहाँ पर फिर से अपना mobile नमबर दाल देखा उस तरीके से नमबर दलने के बाद आपको नीचे submit में application पर click करना है जैसे आप submit में application पर click करें के तो यह आपको बोलेगा कि email वगरा को आपको प्रेफेरेंस करना बहुत जरूरी है इस तरीके से यह आपको error देदेगा तो आपको यहाँ पर right में नीचे जो box दिक रहा है छोटा सा यह सारे box को आपको tick करना है yes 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 करके जो हो इसको tick करना है इस तरीके से और फिर आपको जो submit application करना है तो जैसे आप submit कर लेगे उसके बाद यह क्या करेगा कि आपको जो हो आपके YouTube account के उपर automatically जो हो redirect कर लेगा इस तरीके से यहाँ पर open page होगा इसको yes करना है और आपको जो नीचे की तरफ जो हो उससे accept करना है जो यहाँ पर लिखा है redirecting you back to YouTube अब फिर से आपको जो आपके YouTube के पेज पर लेके जाएगा और वहाँ पर आपको बोलेगा यह application has been submitted और यह review होगा यह एक हफता लगे कर आपको review करने के लिए review हो जाएगा उसके बाद आपके account में जो हो पैसे आना शुरू हो जाएगे मैं आपको बता रहे तो फिर आपको अपना account number वहाँ पर जाके जो कै पैसे नहीं मिलेगा तो यहाँ पर आपको basic चीजे में बता जेता है कि क्या चीजे लगती है YouTube के account यह वह set करने करें तो आप देख सकते है इस for example मेरे sample video है तो मैं video manager में जाता हूँ और उसको यहाँ पर नीचे की तरफ यह वह देख सकते है यह monetize का tab है यह green है याली कि यह video जो monetize है और उसके पर जो भी advertisement आईगी मुझे जो पैसा मिलेगा आपको क्या करना है video manager में जाना है इसके तरीके से settings में जाना है और monetization नीचे की तरफ आफ रहेगा उसको जो आउन करना है तो इस तरीके से आप उसको on कर लिए जिएगा और उसके बाद जो अपनी settings को नीचे की तरफ जो वह safe कर लेना है तो जैसे कि आप safe कर लेगे तो आप जैसे कि अब अभी dashboard पर जाएगा वीडियो manager में जाएगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपके जो चैनल के ओपर जो भी आप videos डाल रहे है वो जो वह monetize हो गए है और उसके पर advertisement आ जाएगी और आप जो उसके तरी जो पैसे कमा सकते इस तरीके से आप green tick हो जाएगा अब आपको मैं बता देता हूँ कि अब यह green tick तो हो गया advertisement भी setup होगी हमारा account भी verified हो गया तो आप जो पैसे आएगे वो कैसे आएगे पैसे आना तो चालो हो गया लेकिन आपका account अभी तक जो वो set नहीं है तो आपको क्या करना है कि Google Adsend में जाना है इस तरीके से आप यह लिंक उपर देख सकते हैं आप आप मैं अपने वीडियो को decision में आपको link दे दूँगा आपको जाना है तो जैसे आप चैनल open करेंगे आपको बोलेंगा आपको account को नहीं verify करने की जबी जरूरत पड़ेगी तो जैसे आपका वी review हो जाएगा तो राइट में आपको मैं यह सारे screenshots दे रहा हूं आप इस तरीके से जाएगा और अपने जो चैनल को जो वहाँ पे जो वह सेट अप कर लिएगा और अपना account नमबर आप मुझे वीडियो की निचे comment करके बताईएगा तो आपको जो मैं help जरूर करोगा तो till then have a great day and always keep smiling